अदालत ने कहा कि यदि 365 दिनों की जांच के बाद भी कुछ साबित नहीं होता है तो फिर संपत्ति को सीज करने की अवधि लैप्स हो जाती है। दिल्ली हाईकोर्ट ने एक मामले की सुनवाई करते हुए यह आदेश दिया है, यदि किसी व्यक्ति के खिलाफ चल रही जांच में 1 साल के बाद भी कोई आरोप साबित नहीं हो पाता है तो फिर ईडी को उसकी जब्त की गई संपत्ति लौटानी होगी। Prevention of money laundering act से जुड़े एक मामले की सुनवाई करते हुए दिल्ली उच्च न्यायालय ने यह बात कही। अदालत ने कहा कि यदि 365 दिनों की जांच के बाद भी कुछ भी साबित नहीं होता है तो फिर संपत्ति को सीज करने की अवधि लैप्स हो जाती है, फिर उस संपत्ति को संबंधित शख्स को लौटाना होगा। अदालत ने महेंद्र कुमार खंडेलवाल बनाम ईडी के मामले में सुनवाई करते हुए यह बात कही है। जस्टिस नवीन चावला ने कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के मामलों में लंबित अवधि में उसी समय को गिना जाता है जिसमें केस अदालत में चल रहा हो। इसके तहत समन को चुनौती देने, जब्ती कार्रवाई के खिलाफ अपील दायर करने और उस पर सुनवाई की अवधि शामिल नहीं है। ऐसे में 1 साल के भीतर यदि जांच पूरी नहीं हो पाती है और मामला आगे नहीं बढ़ता है तो फिर जब्त की गई संपत्ति लौटानी होगी। यही नहीं, अदालत ने यह भी कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में संपत्ति को जब्त करने का प्रावधान बहुत कड़ा है, इस पर एक्शन लेने से पहले विचार करना चाहिए। भूषण स्टील एंड पावर के महेंद्र कुमार खंडेलवाल से जुड़े केस की सुनवाई करते हुए अदालत ने यह आदेश दिया है।
Audio Jungle. Audio Jungle.